सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएँ लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
वेलकम फ्रेंड्स, तो स्वागतम दोस्तों। आज के इस video में हम एक ऐसी टेबलेट के बारे में जानेंगे जिसके नाम से बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन बना हुआ है और कुछ दोस्तों के लिए बिल्कुल नई दवा है, जिसका नाम है ibandronic acid tablet. यह दवा किस डॉक्टर के द्वारा प्रयोग ली जाती है, किस बीमारी में इसका प्रयोग लिया जाता है, यह बहुत ही कम दोस्त जानते हैं। और हो सकता है आप ये जानते होंगे इस दवा का प्रयोग हड्डी रोग में लिया जाता है, लेकिन किस प्रकार की हड्डी रोग में लिया जाता है, इसको किस प्रकार से दिया जाता है, सबसे प्रमुख बात है इसकी डोज क्या होती है। अगर इसको गलत ले लिया जाए बहुत ही ज़्यादा नुकसान हो सकता है, और इसके साइड इफेक्ट क्या होते हैं, ये सभी जानकारी इस video में आपको दूंगा। इस कारण से video को बिना स्किप के अंत तक देखें, जिससे पूरी जानकारी आपको ibandronic acid tablet के बारे में मिल सके। मैं हूं आपका होस्ट मोहित दाधीच, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज फिर कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। ibandronic acid एक सेकेंड जनरेशन बिस्फोस्फोनेट ग्रुप की दवा है, जिसे एंटी रिसोर्प्टिव तथा एंटी ऑस्टियोपोरोटिक दवा भी कहते हैं। यह मुख्य रूप से बोन एब्जॉर्प्शन, हड्डियों के गलने को रोकता है। अगर इसके कार्य करने की प्रणाली को समझे तो यह दवा उन सभी सेल्स तथा ऑस्टियोक्लेट्स की एक्टिविटी को कम करता है जो हड्डियों को गलाता है, जिससे कि हड्डियों में कमजोरी आ जाती है और हड्डियों में फ्रैक्चर की रिस्क भी बढ़ जाती है। यह जो टेबलेट है कॉम्बिनेशन साल्ट में, जैसे कि जिंक तथा कैल्शियम के साथ कॉम्बिनेशन में, और सिंगल साल्ट दोनों में अवेलेबल है। हम यहाँ पर ibandronic acid single salt tablet के बारे में पूरी डिटेल जान रहे हैं। अगर इसके strength की बात की जाए, यह टेबलेट दो अलग अलग strength में अवेलेबल है, जिसमें 50 मिलीग्राम तथा 150 मिलीग्राम की टेबलेट है। और जैसा आप सभी को पता है, ibandronic acid दवा का जेनरिक नाम है। इसको जब भी आप मेडिकल स्टोर पर खरीदने जाएंगे तो इस नाम से नहीं मिलकर कुछ अन्य नाम से मिल जाती है, जिसे हम दवा का brand name कहते हैं। कुछ पॉपुलर brand name इस दवा के जैसे कि Flourish tablet, Idrofos tablet, Bandrone tablet, Gemidro tablet तथा Bonrise tablet. यह इसके कुछ पॉपुलर ब्रांड है जो आपको फ्रीली कहीं पे भी मिल जाएंगे। इन सभी का जो कॉम्पोजिशन होता है ibandronic acid ही होता है, और हो सकता है इसके अलावा किसी अन्य नाम से आपको ये टेबलेट मिल जाए, क्योंकि दवा का जो brand name है डॉक्टर और के अकॉर्डिंग अलग अलग होता है, जो भी आपको आसानी से मिले उसे आप खरीद सकते हैं। अब अगर इस टेबलेट की प्राइस की बात करें तो यह जो 150 मिलीग्राम की टेबलेट है ज़्यादातर चलन में, इसकी प्रति टेबलेट दो सौ चालीस रुपये से लगाकर दो सौ सत्तर रुपये में आपको मिल जाती है। जी हाँ दोस्तों, थोड़ी महंगी टेबलेट है और यह टेबलेट कई बार तो एक स्ट्रिप में एक टेबलेट ही आती है और कुछ कंपनी एक स्ट्रिप में तीन टेबलेट डालती है। ये इसकी डोज के सेक्शन में जानेंगे सिर्फ इतनी कम टेबलेट एक स्ट्रिप में क्यों डाली जाती है, एक टेबलेट की इतनी महंगी प्राइस क्यों है, इसलिए आप डोज के सेक्शन को पूरे ध्यान से देखें। अब अगर इस टेबलेट के यूजेस को जानें, किन किन स्थितियों में इसका प्रयोग लिया जाता है, तो जैसा कि यह दवा बोन डेंसिटी को बढ़ाने वाली दवा है तो इसका प्रयोग हड्डियों से जुड़ी हुई जो समस्या है उनको ठीक करने के लिए लिया जाता है। कुछ बीमारियां जैसे कि ऑस्टियोपोरोसिस, ऑस्टियोपोरोसिस हड्डी से जुड़ी हुई बीमारी है जिसमें हड्डियां कमज़ोर हो जाती है, ब्रिटल हो जाती है और यह स्थिति व्यक्ति की उम्र बढ़ने के साथ साथ होती है, ज़्यादातर ओल्ड एज में देखी गई और उन महिलाओं में भी देखी गई जिनको पोस्ट मीनोपोजल स्थिति है, मतलब मीनोपोज शुरू हो गया है, पीरियड्स आना उनके बंद हो गए, तो उस समय यह स्थिति महिलाओं में देखी जाती है। और जब यह स्थिति हो जाती है तो महिलाओं में हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती है और फ्रैक्चर होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, साथ ही हड्डियों में दर्द भी देखा गया है। तो इस ऑस्टियोपोरोसिस को ठीक करने के लिए यह दवा दी जाती है। इसके अलावा एक बीमारी जिसका नाम है पेगेट्स डिजीज़, यह बीमारी भी हड्डियों से जुड़ी हुई है। इस बीमारी में जो हड्डियों की नई सेल्स बनती वह नहीं बन पाती, जिस कारण से जो पुरानी सेल्स है वही रह जाती, जैसे कि हड्डियां कमज़ोर रहती, हड्डियों में दर्द भी होता है। तो इस डिजीज़ को भी ठीक करने के लिए यह दवा दी जाती है। साथ ही किसी पेशेंट की उम्र बढ़ती है या कोई महिला जिसको मेनोपॉज की स्थिति शुरू होने वाली है, तो उनमें ऑस्टियोपोरोसिस के प्रिवेंशन में हड्डी के गलने को रोकने के लिए पहले ही इसको एडवांस में दे दिया जाता है। इसके अलावा यदि कोई व्यक्ति है जिसकी हड्डियां कमज़ोर हो गई, जिस कारण से उसे कमर में, पीठ में फ्रैक्चर होने की रिस्क बढ़ गई है, वर्टिब्रे में रिस्क फ्रैक्चर की रिस्क बढ़ गई है, तो उस समय भी इस रिस्क को कम करने के लिए जो ऑस्टियोपैथिक डॉक्टर है, हड्डियों के डॉक्टर है, यह प्रिस्क्राइब करते हैं। ओवरऑल हम यहाँ पे कह सकते हैं यदि किसी व्यक्ति की हड्डियाँ गल रही है या अब ज़्यादा ब्रिटल हो गई है तो उसको ठीक करने के लिए, उसको प्रिवेंशन में इस दवा का प्रयोग डॉक्टर द्वारा लिया जाता है। अब इसके साइड इफेक्ट को जानते हैं, क्या क्या इसके साइड इफेक्ट होते हैं। तो इसके जो कॉमन साइड इफेक्ट है उसमें व्यक्ति को चेस्ट में पेन होगा, जलन आहार नाल में हो सकती है, पेट दर्द हो सकता है, नोजिया तथा वोमिटिंग यह स्थिति हो सकती है, जॉइंट्स में पेन होना, मांसपेशियों में पेन होना यह स्थिति हो सकती है। साथ ही व्यक्ति को लंबे समय तक इस दवा का प्रयोग करने के बाद ब्लड में, सीरम में कैल्शियम का लेवल भी कम हो सकता है। यह कुछ स्थितियां साइड इफेक्ट रूप में देखी गई है। यदि ये इसके अलावा दूसरे साइड इफेक्ट आपको मिले तो तुरंत ही टेबलेट को लेना बंद करें और अपने डॉक्टर से संपर्क करें। अब video के लास्ट में हम जान लेते हैं इस टेबलेट को किस प्रकार से लेना चाहिए, इसकी डोज क्या होती है। तो जैसा कि इसकी एक स्ट्रिप में एक टेबलेट आती है या कुछ कंपनियां एक स्ट्रिप में तीन टेबलेट देती हैं, लेकिन उन सब में से आपको जो टेबलेट लेनी है सिर्फ एक ही लेनी है और इस टेबलेट की जो डोज होती है वह होती है एक महीने में एक टेबलेट लेनी है। जी हाँ दोस्तों, पूरे महीने में एक टेबलेट लेनी है। इसको बहुत ध्यान से आप ध्यान रखें। यदि आप इससे कम ड्यूरेशन में इसको ले लेते हैं तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। जिस महीने की तारीख को आपने यह टेबलेट ली, अगले महीने भी उसी तारीख को आपको टेबलेट लेनी है, यह विशेष तौर से ध्यान रखें। इस टेबलेट को हमेशा खाने के बाद में लेना चाहिए और इस टेबलेट को खाने के एक घंटे के बाद लगभग जिसे 60 मिनट कहते हैं, वह एक घंटे के अंतराल में आपको कुछ भी खाना या पीना नहीं है। अगर आवश्यकता लगे तो पानी पी सकते हैं। इस टेबलेट को हमेशा पानी के साथ ही आपको लेना है, कॉफ़ी, चाय या अदर ड्रिंक के साथ नहीं ले, आपको प्रॉब्लम कर सकती है। और यदि कोई व्यक्ति है जो टेबलेट लेना अगले महीने भूल गया है तो जब भी याद आए अगले सात दिनों तक इस टेबलेट को ले सकते हैं। सात दिन में जब आप टेबलेट लेते हैं उस समय भी एक बात ध्यान रखें, जिस दिन आपने टेबलेट खाई है अगले महीने भी उसी दिन खाएं, क्योंकि एक बार आपने डिले कर दिए तो हर बार वो डिले ही रहेगा। तो इस टेबलेट को इस तरह से लिया जाता है और अपने डॉक्टर को तथा फार्मासिस्ट को जरूर से इसके बारे में पूछ लें, यदि इसको गलत ले तो आपको समस्या हो सकती है। तो दोस्तों ये पूरी जानकारी थी बिल्कुल ही नई दवा के बारे में, जिसका नाम है ibandronic acid tablet, जिसको आप flourish tablet के नाम से जानते हैं और ऑस्टियोपैथिक डॉक्टर की फेवरेट दवा है। तो ये जानकारी आपको कैसे लगी, क्या नई दवा की आपको जानकारी मिली या इस दवा की जानकारी आपको पहले से थी, कमेंट बॉक्स में जरूर से बताएं। और नया video किस टॉपिक पे देखना चाहते हैं ये भी मुझे जरूर से बताएं। आप थे अपने दोस्त मोहित दाधीच के साथ, देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine users.